हेलो बच्चों, तो हम अपने एग्जाम सीरीज में आगे बढ़ चुके हैं और अभी हम विश्व प्रथम विश्व युद्ध के सेकंड लेक्चर में आ गए हैं, है ना। पिछले लेक्चर में हमने पूरे प्रथम विश्व युद्ध के कारणों को समझ समझ चुके हैं और अपने एग्जाम्स के Preparation में हम लग चुके हैं, अपने मार्च मिशन की ओर निकल चुके हैं, ठीक है। तो ये क्या है, एग्जाम सीरीज मिशन 2023, जिसमें आप 10वीं और 12वीं की परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो बच्चे ये क्या था हमारा इकाई दो प्रथम विश्व युद्ध, जिससे अध्याय सात और क्या है अंक कितने हैं, चार, ठीक है। तो चलो आगे हम देखते हैं। ये पूरा हमने रोड मैप समझ लिया था कि पूरा विश्व युद्ध की शुरुआत कैसी हुई, क्या कारण थे, क्या जनसामान्य पर प्रभाव था, तो ये चीजें मैं बता चुकी थी, है ना। अब आगे क्या है, हम प्रथम विश्व युद्ध की कुछ घटनाओं को देखेंगे, उसको एनालिसिस करेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो पहले तो ये पता है कि आपको प्रथम विश्व युद्ध किनके बीच हुआ था, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, हंगरी साम्राज्य, तुर्की साम्राज्य। दूसरी ओर क्या थे, ब्रिटेन, फ्रांस, रूसी साम्राज्य और संयुक्त राज्य अमेरिका। शुरू कब हुआ था, अगस्त 1914 से। कौन सा था तत्कालिक कारण इसका, राजकुमार की हत्या। और ये अंत कब हुआ, 1918 में, ठीक है। तो अब ये देखेंगे अंत कैसे हुआ था, इसके आगे क्या चीजें और हुई थी, महिलाओं पर प्रभाव क्या पड़ा, वर्साई की संधि क्या थी, राष्ट्रसंघ की स्थापना के क्या ग्राउंड से वो क्यों बना, ये चीजें हम समझेंगे, ठीक है। तो अगर प्रथम विश्व युद्ध की प्रमुख घटनाओं को देखोगे तो क्या हुआ, 28 जुलाई 1914 को अपने राजकुमार को मारे जाने के बाद ऑस्ट्रेलिया ने सर्बी, सर्बिया पर हमला कर दिया, है ना। सर्बिया ने पहले क्या किया था, इसके राजकुमार की हत्या करी थी, तो इसलिए क्या हुआ, 28 जुलाई 1914 को क्या किया, ऑस्ट्रेलिया ने इस पर हमला किया। फिर जर्मनी ने रूस और फ्रांस के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी, ठीक है। तो क्या हुआ था, सर्बिया पर हमला किया तो इसकी मदद के लिए कौन आया, रूस। तो उसके बाद ही क्या हुआ, 9 अगस्त को जर्मनी ने रूस और फ्रांस के विरुद्ध क्या कर दिया, युद्ध की घोषणा कर दी। तो रूस के पीछे फ्रांस और ब्रिटेन आ गए थे, तो इधर क्या जर्मनी ने भी क्या किया, इनके साथ युद्ध करना शुरू कर दिया। अब क्या था, 4 अगस्त ब्रिटेन जर्मनी के खिलाफ आया, ब्रिटेन आ गया, ठीक है, ये हुआ। अब 6 अप्रैल इतने टाइम तक क्या था, अमेरिका नहीं था, लेकिन 6 अप्रैल 1917 को क्या हुआ, अमेरिका शामिल हुआ। अब अमेरिका से शामिल होने का रीजन क्या था, क्या हुआ, जर्मनी के द्वारा अमेरिका के जहाजों पर हमला करने के कारण क्या हुआ, अमेरिका उसमें शामिल हो गया। देखो क्या हो रहा था, जो अमेरिका उस टाइम शांत बैठा था, मस्त अमेरिका की कमाई अच्छी हुई थी, चलो दो लोग लड़ रहे हैं भैया, मैं क्या जैसे दो लोग मैं दो लोग लड़ रहे हैं तो मैं पानी पाउच भेज देता हूँ, वहां पे क्या कर देता हूँ थोड़ा सा और कुछ खाने पीने का, कि लोग बहुत सा एक दिन भर लड़ेंगे तो खाना पीना तो लगेगा ना, तो वो क्या कर रहा था, मस्त वही कर रहा था, खाना पूर्ति कर रहा था, पानी भेज दे रहा था, कुछ कुछ चीजें भेज रहा था, हथियार के लिए चाहिए तो आप संसाधन भेज दो, खाना चाहिए मैं भेज रहा हूँ, ये सामान चाहिए मैं भेज रहा हूँ। अमेरिका मस्त पीछे बैठ के मूवी देख रहा था। लेकिन क्या किया, अब आपके रास्ते में गाड़ी लेके कोई जा रहा है, है ना, अब एक गुट वाला क्या किया, आपके लड़के को दो मारा, दे बे क्या बेचने जा रहा है, मैं दे मेरे को पानी दे, तो आपको गुस्सा आएगा ना, आप अच्छा खासा भाई मैं मूवी देख रहे हो, है ना, दो लोग लड़ रहे हैं, आपको क्या, आपकी कमाई हो रही, आप मस्त फ्री थे, है ना, लेकिन क्या किया आपके लड़के जो बहुत पानी लेके जा रहे थे उसको क्या कर दिया, एक गुट वाले ने दे दिया दो तमाचा, दे का पानी बेचने जा रहा है, हम लोग इतने प्यास लग रहा है, दे हमको पानी दे, या तू पानी उन, उसको जाके पिलाएगा, नहीं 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 हमको दे पानी, छीन लिया। तो क्या करेगा, आपको भी आएगा गुस्सा, अरे मेरे लड़के को मारा, आप भी दस लोगों को क्या करोगे, भेजोगे। तो क्या हुआ, आप भी क्या हो गए, एट लास्ट लड़ाई में शामिल हो गए। तो यही कारण था अमेरिका के कि क्या किया, जर्मनी ने अमेरिका के जहाजों को क्या किया, रोका और उसके बहुत सारे लोगों को मार दिया। तो क्या हुआ, अंत में अमेरिका भी शामिल हो गया। तो इस तरीके से क्या हुआ, पूरा देश क्या हो गया, शामिल हो गया, ठीक है। तो ये क्या थी, प्रमुख घटनाएं थी, ठीक है। अब प्रथम विश्व युद्ध नई तकनीकें क्या प्रयोग की गई है ना, आपको ऐसा प्रश्न आ सकता है कि प्रथम विश्व युद्ध में कौन-कौन सी नई तकनीकों का उपयोग हुआ या नई तकनीकें जो प्रथम विश्व युद्ध में यूज की गई उसके बारे में संक्षिप्त में टिप्पणी करें, है ना। तो आपको इतनी चीजों के बारे में बताना है। जैसे मशीन गन, प्रति सेकंड सैकड़ों गोलियां दागी जा सकती थी, ऐसे मशीन गन बनाए गए। तोप, तोप मध्यकाल से शुरू थे, लेकिन अभी जो तोप बन रहे थे वो पचास से साठ गोले प्रति मिनट दागे जा सकते थे इससे, ठीक है। टैंक, 1899 में ब्रिटेन ने मशीन गन और बुलेट प्रूफ स्टील के आवरण से ढके हुए युद्ध मोटर का कार का विकास हुआ। इसी को क्या कहा, टैंक, जिसमें आप अंदर में बैठ के क्या लोगों को ढूढ़ ढूढ़ गोली मार सकते हो, ठीक है। पनडुब्बी जर्मनी द्वारा निर्मित पनडुब्बी क्या होती है, जो पानी के अंदर रह के क्या कर सकती है, अंदर तैरती है तो आपको दिखेगा ही नहीं, फिर अचानक से निकल के क्या करोगे आप, कोई जा रहा है उसको मार दोगे, ठीक है। विषैले गैस, ये सबसे ज्यादा घातक हुआ। विषैले गैस क्या करती थी देश, अगर किसी किसी के देश में घुसी है तो क्या करेगी वो सेना, वहाँ क्या करती थी, विषैले गैस छोड़ देती थी। तो वहाँ के सेना जो है या लोग है क्या होते थे, उस विषैले गैस के कारण लड़ाई नहीं कर पाते थे, इवन तो वो बाहर नहीं निकल पाते थे। तो क्या होती थी फिर उस देश पर वो क्या करती थी, जो बाहर से आई देश सेना है वो कब्जा कर लेती थी, ठीक है। रेलगाड़ी, रेलगाड़ियों का प्रयोग क्या गया, सामान के आवाजाही में, सेना को ले जाने में, संसाधन को ले जाने में, हथियार ले जाने में उस टाइम प्रयोग किया गया। विमान, दिसंबर 1923 में राइट बंधुओं के प्रथम विमान बनाने से युद्ध में विमानों की शुरुआत हुई। उस समय तक जब उन्नीसवीं सदी के अंत या बीसवीं सदी की शुरुआत की बात की जाए नाइन्टीज में, तो क्या था, केवल केवल क्या था, 800 से 1000 रहे होंगे विमान, लेकिन प्रथम विश्व युद्ध खत्म होते तक 10,000 विमान तैयार हो गए थे, ठीक है। तो ये क्या था, पूरा पूरा ये बहुत डिफरेंट तरीके से आप नए नए तकनीकों के गोली बना रहे हो, तोप बना रहे हो, है ना, आप मशीन गन बना रहे हो, पनडुब्बी समुद्र के नीचे आप पनडुब्बी तैरा रहे हो, है ना, विमान को उड़ा रहे हो, विषैले गैस यूज कर रहे हो। तो ये सब नई तकनीकी क्या थी जो प्रथम विश्व युद्ध में शुरू की। इसलिए क्या हुआ, ये युद्ध क्या था बहुत ज्यादा व्यापक हुआ, क्योंकि आप तकनीकों का उपयोग करोगे तो क्या हुआ, आपकी लड़ाई की क्या होगी, तकनीक अलग होगी, आपकी स्ट्रेटेजी अलग होगी, तो क्या होगी, है ना, आपको सामने वाला समझ ही नहीं पाएगा। यही क्या करना है हमें अपने एग्जाम में, मार्च मिशन में, कि आपकी टेक्निक ऐसी होनी चाहिए कि आपको मार्क्स देने वाला एक एक बार में मार्क्स दे, है ना। आप लंबे लंबे पैराग्राफ लिखोगे ना बच्चे, सामने वाला उतना पढ़ने का टाइम नहीं मिलेगा। आप एक एक गोली दो ना उनको, 4 मार्क्स का है, एक एक लाइन में 8 पॉइंट लिख दो ना, नंबर देगा ही देगा बच्चे, है ना। आपको वैसे आंसर लिखने होंगे और वैसे फ्रेम करोगे तो सामने वाला मार्क्स अच्छे देगा, है ना। तो यही हमारी भी तैयारी क्या है, प्रथम विश्व युद्ध की तैयारी तो कर रहे हैं भाई, एग्जाम मार्च मिशन, हम भी तो उसी में निकले हैं, है ना। तो ये हमारी नई तकनीकें होंगी, क्या ब्लू प्रिंट वाइज पढ़ना, स्टडी पढ़ना, मार्क्स वाइज पढ़ना, ये भी तो हमारी क्या नई तकनीक होंगी जिससे क्या होंगे, हम टॉप करेंगे, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब महिलाओं कारखानों व दफ्तरों में काम करने लगी तो परिवार और राजनीति में उसकी भूमिका में क्या बदलाव आए, अथवा विश्व युद्ध के दौरान विभिन्न देशों में महिलाओं की स्थिति में आए बदलाव पर के 4 प्रभाव लिखिए, ठीक है। देखो क्या था प्रथम विश्व युद्ध में, हर देश के लोगों को सेना में भर्ती किया जा रहा था, लोगों को फैक्ट्री में काम करने लेके जा रहा था जबरदस्ती, दूसरे देशों में ले जाया जा रहा था। तो क्या होगा, घर में काम कौन करेगा, घर में पैसे कैसे आएंगे, या फैक्ट्रीज में काम कौन करेगा, खेत है तो खेतों में काम कौन करेगा। सबको ऐसे घर में महिलाएं बैठ भी जाए तो खाएंगी क्या, अपने बच्चों का पालन पोषण करेंगे कैसे। तो क्या हुई, महिलाएं घर से बाहर निकली, और जब महिला घर से बाहर निकलेगी, आर्थिक क्रियाओं में आएगी, तो उसकी सोच क्या होगी, एक डेवलपमेंट होगी, है ना। अगर हम बहुत दिन तक घर में रहते हैं तो क्या होते हैं, चीज़ों को समझ नहीं पाते, लेकिन जब हम बाहर निकलते हैं अपने गांव से, शहरों में जाते हैं या कहीं और जाते हैं तो समझते हैं अच्छा ये चीज़ें ऐसी भी होती हैं, मुझे तो पता ही नहीं था। तो जब आप नई चीज़ों को समझते हो तो अपने बारे में जानते हो कि अगर मेरे, आप अगर अपने स्कूल से निकल के दूसरे स्कूल जाओगे तो आपको पता चलेगा अच्छा इनके स्कूल में तो ये भी चीज़ें हैं, पानी अच्छा व्यवस्था है, है ना, खेलने के ग्राउंड अच्छे हैं, क्यारियाँ बनी हुई हैं, उनके लैब्स अच्छे हैं। तो आपको लगेगा ना कि अरे मेरे स्कूल में ये क्यों नहीं, तो आप अपने टीचर्स को जाके बोलोगे अरे मेरे, हमारे स्कूल में ऐसा क्यों नहीं है मैडम, हम लोग को, हम लोग को लैब अच्छे क्यों नहीं मिले हैं, हमारे स्कूल साफ क्यों नहीं दिखता है, हम लोग को पानी के लिए साफ पानी क्यों नहीं मिलता है पीने के लिए, है ना। तो क्या आप अपने अधिकारों से के लिए सजग होगे, जब आप अपनी जगह से देख लोगे तभी तो आपको पता चलेगा कि बाहरी दुनिया में हो क्या रहा है। उसी तरीके से क्या हुआ, जब महिलाएं अपने घर से बाहर निकली काम के लिए, क्योंकि पुरुष घर में नहीं थे, तो क्या उनको अपने रोजी रोटी चाहिए, तो, तो क्या हुआ, उनको अधिकारों के बारे में पता चलेगा अच्छा ये चीज़ें ऐसी होती है तो हमें भी मिलना चाहिए, अगर हम भी देश के नागरिक हैं तो हमें भी वोट देने का अधिकार मिलना चाहिए। तो यही सब चीज़ें क्या हुई, महिलाओं में उत्पन्न हुई, ठीक है। नौजवानों के युद्ध में जाने के कारण महिलाओं के कारखानों खेतों में काम करना पड़ा, वे अपने आप को अधिक स्वतंत्र और जिम्मेदार महसूस करने लगे। जब आपको काम दिया जाएगा है ना, तो आप बहुत जिम्मेदार बनते हो ना, तो वही महिलाओं को काम मिला तो क्या करेंगे, जिम्मेदारी करेंगे। शांति के लिए कई जगह उनके द्वारा प्रदर्शन हुए, क्योंकि वो देख रही थी कि बच्चे हालत है, स्वस्थ स्वास्थ्य सेवाएं नहीं है, बच्चों के लिए खाने के लिए चीज़ें नहीं है, पूरे दैनिक स्थिति होगी, घर में कोई इंसान नहीं बच रहा है, तो क्या करेंगी, जो घर में है वही तो उसकी मांग करेगी ना शांति की कि युद्ध को खत्म करो। तो बहुत जगह क्या किया महिलाओं ने शांति के लिए सम्मेलन किए, वोट देने के अधिकारों की मांग की तो क्या होगा, वो वोट देने के अधिकार भी मांगेंगे कि जब हम भी इस देश के नागरिक हैं, हमारे भी, हम भी काम कर रहे हैं, तो हमें भी वोट देने का अधिकार दो। तब उनको ये सब क्या अपने बारे में पता चला, वो अपने बारे में सजग हुई, अपने बारे में सजग हुई तो उन्होंने अपने अधिकार मांगे, है ना। तो ये क्या थी, पूरे ग्राउंड लेवल पे उन्होंने हमारे महिलाओं के साथ क्या हुए, उनके भूमिका में परिवर्तन आए, ठीक है। अगर पॉइंट्स में देखोगे तो आप क्या लिखोगे, महिलाएं कारखानों और दफ्तरों में काम करने लगी तो अपने आप को सामाजिक रूप से जिम्मेदार महसूस करने लगी। पुरुषों के अभाव में पारिवारिक जिम्मेदारी उन्हें स्वतंत्र विचार करने के लिए प्रेरणा प्रदान की। महिलाओं की बदलती हुई भूमिका को देखते हुए उन्हें प्रतीत हुआ कि उन्हें वोट डालने का अधिकार मिलना चाहिए। इस प्रकार परिवार और राजनीति में उनकी भूमिका में परिवर्तन हुआ। अपने अधिकारों व हितों की रक्षा को लेकर वे सचेत हुई। तो ये सब क्या है, पॉइंट्स है जिसको आप क्या कर डील कर सकते हो, है ना। मैंने इतने पॉइंट बताया, अगर आप इसको भी अच्छे से लिख दो बच्चों कि प्रथम विश्व युद्ध में क्या था कि लोग बहुत हर घर के लोगों को मिल रहा था, प्रथम विश्व की शुरुआत हुई, तब क्या हुई, महिलाओं को घर से काम करने निकलना पड़ा, काम करने के लिए निकलना पड़ा, तो अधिकारों के लिए सजग हुई, उनको स्वतंत्रता मिली, तो उन्होंने वोट मारने के अधिकार मांगे, शांति के लिए उन्होंने मांग किया। तो ये सब चीज़ें लिखोगे ना बच्चे अपने पॉइंट से तो आपको मार्क्स अच्छे मिलेंगे। रटे फटे बुक से नहीं लिखना है, ठीक है। जो पुराने बुक्स आप कई सालों से पढ़ रहे हो, आपकी जो अपनी टेक्स्ट बुक है उसको पढ़ो और वहां से आंसर फ्रेम करो, ठीक है। चलो आगे पढ़ते हैं। रूसी शांति घोषणा और विल्सन के चौदह बिंदुओं के बीच समानताएं और अंतर क्या थी, ठीक है। रूसी शांति सेना क्या हुआ, जैसे 1917 में क्या हुआ, रूस में रूसी क्रांति हुई, जिसकी वजह से क्या हुआ, वहां के फिर रूस ने क्या हुआ, विश्व युद्ध से पीछे हट गया कि मैं अब नहीं लड़ूंगा, ठीक है। तो रूसी घोषणा हुई हुई। विल्सन क्या, अमेरिका, अमेरिका जब युद्ध से हटा तो वो क्या हुआ, अमेरिका के युद्ध हटने से क्या हो गया, अलग से विश्व युद्ध की क्या हुई, कमी होने लग गई कि लोग अपने अपने फिर क्या सोचे कितने दिन तक लड़ेंगे, ठीक है। तो क्या हुआ फिर वो क्या युद्ध खत्म होने लगा, ठीक है। तो उसी के बाद क्या रूसी शांति घोषणा और विल्सन की ने कुछ बिंदुओं पे बात की जिसके आधार पर क्या हुआ, जो राज्य हारे थे या जीते थे उनके बीच हम संतुलन पैदा कर सके और विश्व शांति की ओर आगे बढ़ सके। तो ये बातें उन पर कही गई थी, ठीक है। रूस की क्रांतिकारी सरकार ने युद्ध के में बिना शर्त हटते हुए लोकतांत्रिक और न्यायपूर्वक शांति की बात की, इसी ने रूसी शांति घोषणा की। चौदह बिंदु घोषणा अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन द्वारा की गई, ठीक है। तो इन्होंने दोनों ने क्या दिया, रूसी शांति घोषणा और विल्सन दिए। तो इन्होंने क्या समानताएं दी थी भाई, इन दोनों ने कहा गुप्त संधियों का विरोध, जैसे त्रिदेशी संधि, त्रिदेशी समझौता क्या था, ये क्या कही थी, युद्ध की परिस्थितियां डेवलप करी थी जबरदस्ती लोगों को भड़काने का। आप लोग तीन लोग ऐसे खड़े हो जाओगे, ऐसे ऐसे देखते रहोगे तो सामने लोग लगेगा ना डर, भाई अच्छा इन लोग कुछ कर रहे तो हम लोग भी तैयार होते हो जाते हैं। तो ये चीजें नहीं होंगी, है ना। हारे हुए राष्ट्रों पर युद्ध हर्जाना ना लिए जाने की मांग की जाए, क्योंकि आप अगर बोल दो कि अब बाद में तू हारा है चल तू मेरे को पैसे दे, तो हानि तो उसको भी हुई है, हानि तो आपको भी हुई है, तो वो बेचारा लाएगा कहाँ से। आप उसमें जबरदस्ती थोपते जाओ कि तू ऐसा कर, तू ऐसा कर, तू ऐसा कर, तो वो बेचारा वो करेगा ही क्या, उसकी परिस्थिति वैसी है ही नहीं। तो इन दोनों ने क्या कहा कि जो हारे हुए राष्ट्र है, जैसे जर्मनी हो गया था, हंगरी, ऑस्ट्रेलिया, तो इन पर जबरदस्ती क्या आप क्या है चीजें थोपो मत, है ना, सबको इक्वली रखो। लोकतांत्रिक सरकारों के गठन पर जोर दिया गया। ऐसा नहीं कि कोई निरंकुश ऐसा ना आ जाए हर राष्ट्र में कि अब तो मैं जो बोलूंगा वैसा हो। अब क्या हो, लोगों के, के द्वारा चुनी संस्कार सरकार हो जो वहां पर क्या करे, रूल करे, ठीक है।
खुला बेरोकटोक व्यापार, ठीक है, मतलब क्या हुआ, व्यापार को बढ़ावा दिया जाए, हर देश एक दूसरे के साथ आसानी से व्यापार कर सके, समुद्री यातायात को हर किसी के लिए ओपन किया जाए, निशस्त्रीकरण किया जाए, अंतर्राष्ट्रीय संगठन बनाया जाए। तो ये क्या थी, ये दोनों ने बात कही। निशस्त्रीकरण मतलब क्या है, जो देश है वो क्या था, विश्व युद्ध के पहले बहुत ज्यादा क्या करती, हथियार बनाई थी, सेना में अपने पैसे खर्च करी थी, तो इन सब पर क्या करे वो खर्चा ना करके देश की सुरक्षा पे ध्यान दे, है ना। और एक ऐसा अंतर्राष्ट्रीय संगठन बनाया जाए जो सभी देशों को लिए पॉलिसीज बनाए कि हर देश को उसको फॉलो करना हो। तो ये दोनों ने इसकी बात कही। अब अंतर क्या था भाई, लोकतंत्र की स्थापना रूस में हुई, रूस में लोकप्रिय सरकार की स्थापना हुई, युद्ध के लिए जुर्माना नहीं देना पड़ा, जर्मनी को तबाह करना, ब्रिटेन से व्यापार चालू रहे, क्रांतिकारी सरकारों का समर्थन। ये क्या थे, इन दोनों में अंतर थे, दोनों में कुछ कुछ पॉइंट्स ऐसे थे जो इन्होंने बातें कही थी, ठीक है। तो आपको इतना पॉइंट लिख देना बच्चे, ठीक है। चलो आगे, प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी के पराजय के कारण क्या थे? भाई जर्मनी ऐसा था जो ब्रिटेन को लग रहा था, अच्छा तू इतने जगह पे देश पे जा रहा है, मैं भी ऐसे देश करूंगा, औद्योगिकरण करा तो मुझे भी संसाधन चाहिए। जर्मनी क्या था, बार बार उसको टोंच कर दिया जा रहा था, है ना। तो आज लास्ट में हार किसकी हुई, जर्मनी की हुई। तो जर्मनी के हाथ की रीजन क्या थे, जर्मनी का संक्षिप्त और दूत उद्योग युद्ध नीति, उसकी युद्ध नीतियां अच्छी नहीं थी, वो गुप्त रूप से संधि तो कर रहा था लेकिन क्या कर रहा था, अपने ही लिए गड्ढे खोदते जा रहा था। इटली, जापान, अमेरिका का मित्र राष्ट्रों की ओर होना, ये जो बड़े राष्ट्र थे शक्ति वाले, ये क्या हुए थे, ब्रिटेन की ओर हो गए। मित्र राष्ट्रों की तुलना में जर्मनी की सामुद्रिक शक्ति कमजोर थी, समुद्र पर इंग्लैंड का पूर्ण अधिकार था। हाँ ये था, देखे थे ना उसने, इसलिए क्या कि जर्मनी ने अमेरिका के जहाज को चुपके से उड़ाया था, क्योंकि उसमें क्या था, जो अमेरिका के जहाज थे वो ब्रिटेन के लिए सामान लेके जाते थे, तो क्या किया जर्मनी ने उसको जाके उसके आदमियों को मार दिया। जर्मनी के पास उपनिवेशवाद का अभाव था, फिर युद्ध के चलते सामुद्रिक उपनिवेशवादों पर इंग्लैंड और अन्य राष्ट्रों ने कब्जा कर लिया था, ठीक है। जर्मनी के पास वैसे भी उपनिवेशवाद नहीं थे, और युद्ध के समय क्या किए, जो जर्मनी के कुछ उपनिवेशवादी देश थे उसको भी क्या किए, ब्रिटेन ने ले लिया। इस वजह से क्या हुआ, जर्मनी की शक्तियां पूरे तरीके से खत्म होने लगी, इसलिए अंत में क्या हुआ, जर्मनी की हार हुई, ठीक है। वर्साई की संधि कब किन राज्यों के मध्य हुई थी और इस संधि की प्रमुख शर्तें कौन कौन सी थी, ठीक है। तो कब हुई थी कि क्वेश्चन क्या है, जवाब क्या है, 28 जून 1919 को। किन राष्ट्रों के मध्य हुई थी, जर्मनी से ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका के द्वारा, ठीक है। जर्मनी को मतलब पूरे युद्ध का क्या जिम्मेदार किसको माना गया, जर्मनी से को माना गया। तो ये जो जीते हुए राष्ट्र थे, है ना, इन्होंने क्या किया, जर्मनी पे चीजें थोपी। ये कोई संधि नहीं थी भाई, क्या था सिर्फ वो क्या था, जो जीते हुए राष्ट्रों का क्या था, वो थोपा हुआ चीज था जर्मनी पे, ठीक है। अब इस संधि की प्रमुख शर्तें क्या थी, जर्मनी और उसके सहयोगी देशों को युद्ध के लिए जिम्मेदार ठहराते हुए उसको हर्जाने थोपे जाएंगे। जर्मनी से युद्ध में जीते गए सभी क्षेत्र वापस करने को कहा गया। जर्मन साम्राज्य को तोड़कर पोलैंड देश में शामिल करने को कहा गया।
अफ्रीका में जर्मनी के उपनिवेशवाद को राष्ट्र संघ को देने को कहा गया, जर्मनी का निशस्त्रीकरण कर गया। इट मीन्स कुछ नहीं, संधि नहीं है, ये थोपना है। तू हाँ तेरी वजह से लड़ाई हुआ तो तू पूरा तू ज़िम्मेदारी ले, ठीक है? तू ज़िम्मेदारी लेगा मतलब क्या है, तेरे पास जो भी क्षेत्र है उसको तू हमको दे देगा, तू अब आगे कोई हथियार नहीं रखेगा लड़ाई के लिए, है ना? और उसके बाद क्या है, तेरे पास जो भी जीते हुए क्षेत्र जितने दूसरे देशों को तू जीता है उसको भी हम लोग को दे देगा, और तू अब हथियार भी नहीं रखेगा। तो सब चीजें क्या किए इन राष्ट्रों ने, क्या किया, जर्मनी पे थोप दिए। तो ये क्या थी, यही वर्साई की संधि थी। कब हुई थी, 28 जून 1919। किसके बीच, जर्मनी से ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका की। और ये सब शर्तें थे जो क्या किए थे उन्होंने जर्मनी पे थोपी थी, ठीक है। संधि के परिणाम क्या हुए, लोकतंत्र और न्याय पर आधारित ना होकर ये क्या विजयी राज्यों द्वारा थोपी गई संधि थी, ठीक है। जर्मनी का हाश हुआ, आप जर्मनी के उपनिवेशवाद देशों को ले लिए, जर्मनी को तोड़कर पोलैंड को दे दोगे, उसके पूरे निशस्त्रीकरण कर दोगे तो क्या होगा, जर्मनी का हाश ही होगा, बेचारा तो शक्ति ही नहीं हो गया, ठीक है। अगले युद्ध के लिए स्थितियों का निर्माण, सबसे बड़ा रीजन ये हुआ वर्साई की संधि का कि आपने किसी एक देश को इतना ह्यूमिलेट कर दिया है ना, आप क्या करोगे, बहुत सारे लोग मिलके एक दो को बोलो कि तेरे कारण लड़ाई हुई, अब तू ही सब कुछ का जिम्मेदार है, तो उसके मन में आज नहीं तो कल तो क्या करेगा वो, बदले की भावना आएगी, बदले की भावना आएगी तो फिर क्या हुआ, बदले की भावना मतलब फिर लड़ाई, लड़ाई मतलब फिर से युद्ध युद्ध। तो इसने क्या किया, फिर से अगले युद्ध की क्या की थी, ग्राउंड लेवल पे फिर से क्या की शुरुआत करवा ही दी, ठीक है। तो इन्हीं सब चीजों को देख के क्या हुआ था, एक ऐसे संग, एक ऐसे संगठन की मांग हुई जो पूरे देशों को को देखे, या ऐसे संगठन हो जिसके जिसका आधार हो कि हर देश उसको माने, है ना, वो हर देशों के लिए इक्वलिटी बना के रखे। तो इसलिए क्या हुआ, राष्ट्र संघ की स्थापना। राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई, 1920 जिनेवा में। और यह माना गया कि देशों के बीच झगड़े को शांतिपूर्ण तरीके से निपटारे करेगी और उनमें स्वास्थ्य, श्रमिकों की दशा, खाद्य सुरक्षा आदि विश्व में विकास करेगी। इसलिए क्या हुई, राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। इसके प्रमुख सिद्धांत क्या थे, विश्व शांति का मार्ग प्रशस्त हो, <coughs> मानव कल्याण, विश्व में निशस्त्रीकरण हो, वार्ता करके विश्व युद्ध से बचे। तो ये क्या थे, इसके सिद्धांत थे। मतलब ये इसने जन कल्याण की बातों को कहा, लड़ाइयों से बचने को कहा, लोगों को काम के लिए बातें कही, ठीक है, वार्ता का युद्ध की स्थितियां ना हो इसके लिए उन्होंने बातें कही। लेकिन कहीं ना कहीं क्या हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। ये कब हुआ, उन्नीस सौ उनचालीस में, है ना। तो इसके बारे में क्या हम आगे चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो बच्चे ये पूरा आपने एग्जाम सीरीज में आज प्रथम विश्व युद्ध को देख लिया, मतलब 4 मार्क्स के पक्के, है ना। हमने सिपाही अध्याय को <coughs> यूनिट 1 सिपाही अध्याय को खत्म कर लिया था, ये था राजा अध्याय, है ना। तो अभी तक हम 9 4 13 अंकों के प्रश्नों का हल कर चुके हैं। <coughs> ऐसे ही क्या है, आपको मैं आगे वीडियो देते जाऊंगी और मार्क्स वाइज पढ़ाते जाऊंगी। तो आपको क्या करना है, पूरे पेन कॉपी में ये पूरे क्वेश्चंस को लिखना है और आंसर अच्छे से फ्रेम करना है। तब तक बच्चे अच्छे से पढ़ते रहिए, बेस्ट ऑफ लक, और अपने एग्जाम के सभी सब्जेक्ट्स की तैयारी ऐसी करते रहना आपको, ठीक है। Thank you.